सर मेरा भांजी लगेगी उषा कुमारी उसको सर गैंग रेप करके मर्डर कर दिए हैं।
अभी तक न्याय नहीं मिला है।
कौन? कौन गैंग रेप किया है?
कमलेश यादव।
कॉलेज से आ रही थी स्कूल से आ रही थी पढ़ कर और लड़का आया था घर पे धमका के गया है कि तुम हमसे शादी नहीं करोगी तो तुमको मार के फेंक देंगे।
पढ़कर। हाँ। हम्म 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 अच्छा।
बहुत तरह के बात हुआ वहाँ पे।
हम्म। मतलब ज़बरदस्ती कह रहा था कि तुम हमसे शादी नहीं करोगी
और
हाँ हाँ।
तो मार कर फेंक देंगे।
जी जी।
फॉरवर्ड के बेटी बहन के साथ अगर रेप और हत्या होता है तो पूरे भारत सरकार और पुलिस प्रशासन को लगता है कि उसी के बेटी के साथ घटना घट गया है।
हम्म हम्म
और दलित बैकवर्ड मुस्लिम समाज के बेटी को बहन के साथ रेप हो रहा है, हत्या हो रहा है, ज़मीन लूटा जा रहा है, गोली मारा जा रहा है, लेकिन प्रशासन और सरकार सब विकलांग हो जा रहा है, सबको लंकवा मार दे रहा है।
हम्म। दोस्तों अभी हमारी मौजूदगी bahujanarmy के राष्ट्रीय अध्यक्ष गोल्डेन दास जी के ऑफिस है, जहां पर गोल्डेन दास जो है पिछले एक सप्ताह से लगातार जनता दरबार लगा रहे हैं और हर एक आपको बता दूं कि बिहार के अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट से, देश के अलग-अलग स्टेटों से लोग आ रहे हैं अपनी समस्या को। इस क्रम में आपको बता दूं, देखिए बिहार के मधुबनी जिला से लोग आए हैं और इनकी बेटी बहनों के साथ जिस तरीके से घटना घटी है दोस्तों, अगर सुनिएगा तो आपके पैरों तले जमीन खसक जाएगी और आप सोचने पर मजबूर हो जाइएगा कि आज़ादी के इतने दशकों बीत जाने के बाद दलितों की ये स्थिति, आपको भरोसा नहीं होगा। लेकिन आगे मैं कुछ कहूं इससे पहले आप लोग कहाँ से हैं ये बताइए।
मधुबनी जिला से।
मधुबनी से हैं।
सभी लोग मधुबनी से हैं।
हाँ जी।
क्या समस्या है कि आज आप लोग गोल्डेन दास के ऑफिस पर आए हुए हैं?
सर मेरा भांजी लगेगी उषा कुमारी उसको सर गैंग रेप करके मर्डर कर दिए हैं।
अभी तक न्याय नहीं मिला है।
कौन? कौन गैंग रेप किया है?
कमलेश यादव।
तो वो तो ये अकेला हो गया। और
और भी होंगे सर उनका नाम पता नहीं चला वो बताएँगे।
हम्म,
जब रिमांड पर लेंगे तो वो बता देंगे।
चार पांच आदमी मिल के ऐसा काम किया है। अभी एक ही आदमी गिरफ्तार में आए हैं।
हम्म,
अभी तक कोई हमको पता नहीं है कि इससे आगे बढ़ेगा क्या केस के नहीं।
हम्म।
अभी तक कुछ मालूम नहीं है हम लोग को।
सर लड़की क्या नाम था?
लड़की उषा कुमारी,
कितने साल की लड़की थी?
अट्ठारह साल के, उन्नीस चल रहा था।
तो आठ उन्हें चल रहा था।
जी जी।
पढ़ती भी थी लड़की? कितने क्लास में थी?
बीए पार्ट वन में, हम्म,
थर्ड में थे।
तो ये, तो ये क्यों हो गया लड़की के साथ ऐसा कब हुआ, क्यों हुआ ये बताइए।
थर्ड में। लड़की के साथ कब हुआ?
पढ़ा कर आ रही थी, इसे अखबार में छपा हुआ था। कब हुआ था?
लड़की कॉलेज से आ रही थी स्कूल से आ रही थी पढ़ कर और लड़का आया था घर पे धमका के गया है कि तुम हमसे शादी नहीं करोगी तो तुमको मार के फेंक देंगे।
पढ़कर। हाँ। हम्म, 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 अच्छा।
बहुत तरह के बात हुआ वहाँ पे।
हम्म। मतलब जबरदस्ती कह रहा था कि तुम हमसे शादी नहीं करोगी
और
हाँ हाँ।
तो मार कर फेंक देंगे।
जी जी जी।
अच्छा।
चौदह तारीख को ये
पंद्रह तारीख को ये कांड हुआ है।
हाँ।
पंद्रह तारीख को।
फिर मैंने पंद्रह तारीख को क्या हुआ कांड?
रात को। मार को फेंक दिया है। सोलह तारीख को बोला है पंद्रह नहीं पंद्रह तारीख को बोला है सोलह तारीख को मार के फेंक दिया।
लड़की अबे नहीं की कोचिंग गई थी वो जो रिटर्न आती घर पे वो अबे नहीं की।
हम्म।
उसको खोज होने लगा।
उसके उसके बाद जब उसका परिवार को पता चला तो उसके बाद उसको छानबीन हुआ खोजा गया तो पता चला कि पोखरा में वो पड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म। लाश पड़ी है डेड बॉडी।
जी।
वहाँ का वा, वार्ड कमिश्नर उसका मम्मी भी नहीं था उसका पापा भी नहीं था उसका चाचा उचा भी नहीं था।
वहाँ
ला वार्ड कमिश्नर उस लाश को लिया ले जाके साइड एरिया में गड़वा
हम्म।
जिला हाँ।
दिया गया।
हम्म।
हम गए पुलिस को रिपोर्ट किए तो पुलिस आया अपने वो गया अपना उखाड़ के लाश ले आया
हम्म। हम्म।
छानबीन करने
हम्म।
छानबीन करके उखाड़ के लाश ले आया उसको ले गया पोस्टमार्टम में।
हम्म।
पोस्टमार्टम।
हम्म।
बस।
तो क्या हुआ, पुलिस प्रशासन काम कर रही है इसमें, गिरफ्तारी की है किसी की?
हाँ पर हाँ एक को किए हैं कमलेश यादव को।
और जो शेष और जो हैं
बाकी को नहीं किए हैं कुछ
बाकी
तो क्या पुलिस क्या जब पुलिस के पास जा रहे हैं तो क्या कह रही है अधिकारी?
नहीं कर वो धमका कर भगा दे रहे हैं हम।
क्या कह रहे हैं?
भगा यहाँ से चले जाओ।
मतलब हमारी आपकी बेटी बहन के साथ होगा और कैसे चले जाएंगे?
हाँ।
अरे न्याय चाहिए ना।
बिल्कुल न्याय चाहिए सर हम
हमको नहीं नहीं चाहिए।
तो फिर वो लोग ऐसे ही भगा देता है लोग।
जी।
भगा देते हैं।
तो गोल्डन दास जी का पता कैसे आपको चला?
हम यूट्यूब पे देखे हैं नंबर निकाले हैं और नंबर निकला है उससे हम बात किए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मन मनमनी में नाम भी चलते हैं।
मधुबनी में नाम भी चलते हैं इनका। जि, जिसके पास गए हैं ना वो सब बताए कि गोल्डन दास जी के पास जाए वो न्याय दिलाएगा आपको।
हम्म।
हम लोग आ गए हैं गोल्डन दास जी के पास।
कल से चले हैं आप लोग?
हाँ कल से चले अभी पहुँचे हैं।
देखिए दोस्तों, कल रात से ही चले हैं, पूरी एक दिन की सफर तय करके गोल्डन दास जी से उम्मीद लगाकर जो है ये इनके ऑफिस पर पहुंचे हुए हैं और इनको पूरा विश्वास है कि गोल्डन दास जो है न्याय दिलाएंगे। लेकिन आप सोचिए दोस्तों, जिस तरीके से निर्भया हत्याकांड हुआ था दोस्तों, पूरा देश देखा था, बिल्कुल सेम वही मामला है। लेकिन आपको बता दूं कि कितना दिन हो गया लगभग घटना का?
दस दिन हो गया।
10 से 15 दिन हो गया। लेकिन इस मामले को दोस्तों आपको बता दूं कि पुलिस प्रशासन से लेकर प्रतिनिधि तक दबाने की कोशिश कर रहे हैं और कोई जो है आपको बता दूं कि इन दलितों को सुनने वाला नहीं है, जिसकी वजह से ये लोग गोल्डन दास के पास पहुंचे हुए हैं। गोल्डन दास क्या कुछ एक्शन लेते हैं हम चाहेंगे सर। गोल्डन दास जी अभी ऑफिस में मौजूद हैं और इनसे जानने की कोशिश करेंगे। ये लोग काफ़ी लंबी दूरी तय करके मधुबनी से आए हुए हैं और जिस तरीके से बता रहे हैं कि इनकी बहनों के साथ जो है गैंग रेप करके मार दिया गया है। क्या करेंगे गोल्डन जी आप?
देखिए मीडिया महोदय, हम बराबर कहते आए हैं कि पूरे बिहार ही नहीं पूरे भारत के सरकार और बिहार पुलिस या भारत के पुलिस प्रशासन सिस्टम सब कायर और निकम्मा और नामर्द है।
हम्म। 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 हम्म।
फॉरवर्ड के बेटी बहन के साथ अगर रेप और हत्या होता है तो पूरे भारत सरकार और पुलिस प्रशासन को लगता है कि उसी के बेटी के साथ घटना घट गया है।
हम्म। हम्म।
और दलित बैकवर्ड मुस्लिम समाज के बेटी को बहन के साथ रेप हो रहा है, हत्या हो रहा है, ज़मीन लूटा जा रहा है, गोली मारा जा रहा है, लेकिन प्रशासन और सरकार सब विकलांग हो जा रहा है, सबको लंकवा मार दे रहा है।
हम्म।
तो इसलिए मैं आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से मैं कहना चाह रहा हूँ कि मधुबनी के स्थानीय थाना थाना वो हो गया रहीक और जिला मधुबनी के एसपी साहब से मैं आग्रह करना चाह रहा हूँ कि एक सप्ताह के अंदर इस मामला को संज्ञान में लेकर सभी अपराधी को गिरफ्तार करके केस स्पीडी ट्रायल कराकर और निर्भया कांड सेम एकदम जो घटना घटा है सबको फांसी दो, नहीं तो मैं बहुत जल्द चूड़ी साड़ी साया ब्लाउज एसपी साहब और थाना अध्यक्ष जो कायर और निकर्मा और नामर्द के तरह अभी तक चूड़ी और साड़ी पहन के जो अपने ऑफिस में बैठ कर जो दलाली करने का काम कर रहे हैं और हमारे समाज की बेटी बहन की इज्जत को और एफआईआर को जो बेचने का काम कर रहे हैं, ये भूल भुलैया में नहीं रहे, इसलिए कि गोल्डन दास अभी जिंदा है और अगर इन लोग को न्याय मिला तो ठीक है, नहीं तो गोल्डन दास वहाँ पहुँचेगा।
हम्म। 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 तो आपका फांस बड़ी बात कह रहे हैं, फांसी दिलाने की बात आप कह रहे हैं।
फांसी निर्भया देश की बेटी थी तो क्या देश की बेटी नहीं है?
हम्म। है।
निर्भया हिंदू थी तो हिंदू धर्म के अति कहने अनुसार ये हिंदू नहीं है?
हम्म। हम्म।
तो जब वो भी हिंदू, ये भी हिंदू, वो भी देश की बेटी, ये भी देश की बेटी, तो उसमें फांसी थी, इसमें फांसी क्यों नहीं?
तो दिलवा कर रहिएगा फांसी।
मैं फांसी दिलवा के रहूँगा।
चलिए तो देखिए गोल्डन दास का इस वक्त का सबसे बड़ा बयान आया है और जिस तरीके से मधुबनी में इनकी बेटी और बहनों के साथ आपको बता दूं कि जो उषा थी, उषा लड़की थी जो कि बीए में पढ़ती थी और उस लड़की की जिस तरीके से गैंग रेप होता है और गैंग रेप के बाद उससे तालाब में फेंक दिया जाता है और घटना के 10 से 15 दिन हो गया है, इस पर बिल्कुल पुलिसिया कार्रवाई जीरो है। उसको लेकर गोल्डन दास बड़ा बयान दिए और कहें कि बहुत जल्द जो है थाना में जो है साया और ब्लाउज चूड़ी लेकर जाएंगे और टांगने का काम करेंगे और जो दोषी होंगे उनको फांसी की सजा दिलाने का काम करेंगे। तो इसको आप कैसे देखते हैं? और दोस्तों इस वीडियो को इतना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि जो आरोपी है और जो पूरा का पूरा का जो सिस्टम है वो पूरा का पूरा सिस्टम बिहार के लोग, पूरे देश के लोग देखिए कि देखिए बिहार में किस तरीके से घटना हो जाती है, इतनी दरिंदगी हो जाती है और अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी सुशासन बाबू की सरकार अच्छी से इस बिहार में चल रही है।